यार भगवान इतने इमोशंस भी देना नहीं चाहिए यार किसी को। दो साल से गला फाड़ फाड़ के चीख के कह रहा हूँ कि स्कॉट मैकटोमिने को बेच दो, बेच दो, बेच दो, बेच दो। अब नहीं बेचोगे तो कब बेचोगे? यहाँ पर he is a sellable asset, यहाँ पर we need to capitalise on this situation, पैसा बना सकते हैं। और कल रात में पता है जब वो सब कुछ हो गया, here we go हो गया, सब हो गया, साला ट्विटर पे जब स्क्रॉल कर रहे थे ना न्यूज़, और वहाँ पर जब देखा कि वीडियोज़ आ रहे हैं, एक यंग फैन ने स्कॉट मैकटोमिने को थ्रेड दिया है जिसपे स्कॉटी आपके थर्टी नाइन का उन्होंने वो सब कर करके दिया। भाई it made me emotional यार। अब मुझे लग रहा है कि अरे यार हम क्यों बेच रहे हैं स्कॉट मैकटोमिने को। देखो बाईस साल लड़के ने बिताए हैं क्लब में, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर इमोशनल होना बनता है उसका। But being a United fan, या फिर आप पता है फुटबॉल में किसी भी या स्पोर्ट्स में आप किसी भी क्लब को सपोर्ट करते हो, किसी भी आप यहाँ पर इंडिविजुअल को सपोर्ट करते हो, बट भाई भले ही आपको इंसान पसंद ना हो, जब ऐसी जर्नी एंड होती है ना तो बुरा तो लगता है। और कल रात में वाकई में स्कॉट मैकटोमिने को जब ओल्ड ट्रैफर्ड से जाते देखा ना, और उस लड़की ने यहाँ पर उस उस फैन ने यहाँ पर जब दिया स्कॉट मैकटोमिने को वो थ्रेड, एंड स्कॉट मैकटोमिने का वो रिएक्शन था कि I will keep it for the rest of my life, तो भाई मतलब that actually made me really really emotional. Scott McTominay is going to join Napoli and वो here we go हो चुका है। थर्टी मिलियन यूरोज की जो डील है उस पर some percentage of sell on clause भी लगाया हुआ है यूनाइटेड ने, ten percent of sell on clause. तो आगे फ्यूचर सेल अगर करती है नेपोली यहाँ पर स्कॉट मैकटोमिने की, तो उसका टेन परसेंट जो भी होगा वो यहाँ पर यूनाइटेड को मिलेगा। और यहाँ पर ऑलरेडी कल हमने मैनुअल उगार्ते को साइन कर लिया था, तो और उगार्ते ने अपनी जो ट्वीट था वो भी upload करके बता दिया कि यस जो न्यूज़ है वो सही है। लेकिन यूनाइटेड और यूनाइटेड के ट्रांसफ़र से हटकर कल barcelona का मैच था रायो वैलेकानो के अगेंस्ट, और रायो वैलेकानो को हमने दो साल पहले प्री सीजन टूर पे फेस किया था, and that team is not easy to play against, क्योंकि वो टीम भाई इंटेंसिटी ड्रॉप नहीं करती है, they continuously press you and वो आपको ब्रीदिंग स्पेस बिल्कुल भी नहीं देते। यहाँ पर कल barcelona ने पहला गोल कंसीड कर लिया, तो वर्स्ट पॉसिबल स्टार्ट जो मैच का हो सकता था वो हुआ। Ter Stegen should have done better but couldn't, near post पे बीट हो गए वो, और एक आसान सा गोल यहाँ पर दे दिया barcelona ने रायो वैलेकानो को। लेकिन उसके बाद जब सेकंड हाफ शुरू हुआ, पहले हाफ में barcelona इतनी नहीं दिख रही थी एनर्जेटिक, लेकिन सेकंड हाफ में जब डैनी ओल्मो का इंट्रोडक्शन किया है आपकी barcelona ने, हांसी फ्लिक ने, उसके बाद बारसा का जो डायनेमिज्म था वो पूरा चेंज हो गया। और देखो हांसी फ्लिक की टीम्स ना यूजुअली आप देखोगे हो सकता है सामने वाली टीम को आउटप्ले करने पे भरोसा ना रखे, लेकिन यहाँ पर आपको आउटस्कोर करने पे ज़्यादा फोकस करती दिखती हैं। और कल रात में barcelona ने वही किया है। एज सच बारसा बहुत ब्रिलियंट फुटबॉल नहीं खेली, लेकिन यहाँ पर बारसा ने कंटिन्यूसली एक काम किया and that was to outscore Rayo Vallecano. Unfortunate था जो लेवेंडोस्की ने गोल स्कोर किया, कुंडे को उस आ, हरकत के लिए फाउल पे वहाँ पे वो गोल रूल आउट होता देखना पड़ा। अब देखो क्या है, वो बिल्डअप में फाउल हुआ था, तो अगर हम वैसे देखेंगे definitely that was a foul and यहाँ पर वो रूल आउट होना बनता था, but that was a very soft contact. लेकिन फुटबॉल में सॉफ्ट और आप बोलोगे यहाँ पे लेजिट कॉन्टैक्ट जैसा कुछ होता नहीं है। अगर बिल्डअप में यहाँ पर फाउल हुआ है तो उसको फाउल काउंट किया जाता है। लेकिन कल रात का आप बोलोगे डैनी ओल्मो का डेब्यू पे गोल आ गया, आपके पेड्री ने गोल स्कोर कर दिया, पेड्री इंजर्ड लग रहे थे लेकिन फिर बच गए। लेकिन पूरी रात खराब हो गई मेरे हिसाब से barcelona फैंस की, जब उनको पता चला कि आपके marc bernal ने यहाँ पर अपनी ए सी एल टीयर कर ली है। यंग प्लेयर है भाई और अच्छा खेल रहा था, शुरू के तीनों मैचेस में उसको मौका दिया गया है and in all three games he was absolutely fantastic. Pedri were looking was looking more and more confident playing alongside him, क्योंकि ना सिर्फ वो यहाँ पर आपको वर्क रेट प्रोवाइड कर रहा है बल्कि आपको यहाँ पर एक स्टेबिलिटी भी दे रहा है, राइट। तो Marc Bernal tearing up his A C L इतनी यंग एज पे, अगेन लास्ट ईयर गावी के साथ हुआ, ऑलरेडी पेड्री इतनी बार इंजर्ड हो चुके हैं, अब marc bernal के साथ हो गया है। It is something that you don't appreciate as a football fan या फिर एनी स्पोर्ट्स फैन, because देखो आप क्लब को पसंद करो ना करो, आप प्लेयर्स को पसंद करो ना करो, लेकिन जब भी एक प्लेयर इंजरी से वापस आता है ना, वो अपना कुछ परसेंटेज जो अपनी उसकी एक्चुअल कैपेबिलिटी होती है, उसका जो टैलेंट होता है, वो उससे छूट जाता है हर इंजरी के बाद। और ये बहुत सारे केसेस में लेजिट भी है। आप हेक्टर बेलरीन को देखो, आप यहाँ पर इवन नेमार को देखो, आप यहाँ पर ईडन हजार्ड को देखो, गैरेथ बेल को देखो, बड़े बड़े प्लेयर्स की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, उसमें हेक्टर बेलरीन का नाम मैंने डाल दिया, बट ये बहुत ही लेजिट चीज़ है, ये बहुत ही लेजिट स्टेटमेंट है कि यहाँ पर जब एक प्लेयर इंजरी से वापस आता है ना तो वो सेम नहीं रहता। आप एरिक्सन, एंडी कैरल ने एरिक्सन पे फाउल किया था एंड सिंस that injury आपके एरिक्सन कभी रिकवर नहीं कर पाए, आपको याद होगा, ठीक है। फिर आप यहाँ पर देखोगे पेड्री लगातार इंजर्ड हो रहा है इतने टाइम से, दो साल में इतने बार इंजर्ड हो चुका है कि अभी उसकी बॉडी बहुत फ्रेजाइल हो गई और इतनी यंग एज में जब कोई लड़का इंजर्ड होने लगता है रेगुलर बेसिस पे तो उसका करियर जो है ना वो इतना लॉन्ग लास्टिंग नहीं हो पाता कि भाई पंद्रह साल खेल रहा है, वो सोलह साल खेल रहा है, महज वो आठ या नौ साल पे रिटायरमेंट ले लेता है। क्यों? क्योंकि उसकी बॉडी इतनी ज़्यादा बिल्कुल गो थ्रू हो चुकी होती है ना इन सब चीज़ों से कि वो उस प्रेशर को सस्टेन नहीं कर पाती। तो यहाँ पर आई I hope कि भाई marc bernal जब लौटे यहाँ पे तो फुल फिटनेस के साथ लौटे और उनकी मेंटालिटी पे इसका कोई असर ना हो, उनकी गेम पे इसका कोई असर ना हो। लेकिन I think कल के मैच में मेरे लिए जो सबसे बड़ा टॉकिंग पॉइंट था वो था रफीनिया की performance. Raphinha was top notch कल। देखो यही चीज़ है, रफीनिया लीड्स में क्यों बेहतर था और मेरे ख्याल में हांसी फ्लिक के सिस्टम में Raphinha will thrive. The reason is Raphinha जो इंटेंसिटी प्रोवाइड करता है, जो वर्क रेट प्रोवाइड करता है, वही हांसी फ्लिक के सिस्टम का पूरा बेस है कि भाई उसको चाहिए वर्क रेट प्रोवाइड करने वाले बंदे। कल Raphinha was all over the pitch भाई, he was everywhere and जिस जितना इंटेंसिटी उसने प्रोवाइड किया, अगर लेवेंडोस्की ने वो टैप इन मिस ना किया होता तो रफीनिया को कम से कम एक गोल तो मिलता असिस्ट के तौर पे। फिर वहां पर जो गोल रूल आउट हो गया उस पर भी आप देखो, हाँ ये ज़रूर है कि <clears throat> नंबर टेन रोल में raphinha कितने दिन तक और कंटिन्यू कर पाएंगे, क्योंकि जब गावी आ जाएगा, जब फ्रेंकी आ जाएगा, तो क्या हांसी फ्लिक अपना सिस्टम बदलेंगे गावी और आपके फ्रेंकी के आने के बाद, तो उसका हमें वेट करना पड़ेगा। बट इस पॉइंट ऑफ टाइम पे तो Raphinha has been really really good. कल के मैच में तो he was absolutely fantastic. कल के मैच में देखो रायो वालेकानो को बीट करने के लिए आपको उसी उनके लेवल पे जाकर इंटेंसिटी मैच करने वाले प्लेयर्स चाहिए थे, जो कि कल हुए। Pedri was absolutely sensational. Dani Olmo, अब हमें पता चल रहा है कि क्यों barcelona ने इतना पैसा दिया है। कल वो आया है और सेकंड हाफ में जान फूंक दी डैनी ओल्मो ने, और वो चीज़ मिसिंग थी। अगर हम फर्स्ट हाफ देखें ना तो barcelona बहुत ही आप बोलोगे डल लग रही थी, और सेकेंड हाफ में भी अगर आप देखो चांसेस बहुत बने, लेकिन उन चांसेस को कैपिटलाइज नहीं कर पाई barcelona. लेवेंडोस्की को थोड़ा और इन्वॉल्व होना पड़ेगा यहाँ पे। लेवेंडोस्की ने जो गोल स्कोर भी किया था उस पर उनका जो पहला टच था वो उतना अच्छा नहीं था। तो यहाँ पर they need to up themselves, but I feel तीन मैचेस तीन विक्ट्री, इससे परफेक्ट स्टार्ट की डिमांड कर नहीं सकती थी। पिछले तीन मुकाबले रायो वालेकानो के अगेंस्ट जीते नहीं थे वो, तो यहाँ पर ये victory it means much more, क्योंकि इसके बाद अब वो इंटरनेशनल ब्रेक में जाएंगे, एक और मैच आएगा if I am not wrong, और उसके बाद वो इंटरनेशनल ब्रेक में जाएंगे। तो यहाँ पर अगर बिल्कुल फोर ऑन फोर उनका अगर विनिंग रिकॉर्ड रहता है इंटरनेशनल ब्रेक तक, I think जब वो इंटरनेशनल ब्रेक से लौटेंगे तो उनके पास अगर एक दो प्लेयर्स और आ जाते हैं तब तक I think they will be having a party by then. But yes, आज अब क्योंकि रियाल मैड्रिड को अपने ऊपर प्रेशर आता दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर barcelona तो तीन के तीन गेम जीत गई है, मैड्रिड ने अपना एक गेम जीता, एक ड्रॉ किया है। अर्ली इन the season वो यहाँ पर पीछे नहीं हो सकते इतना ज़्यादा, तो आज उनको अपना मैच जीतना पड़ेगा। देखो इसके अलावा अगर मैं बात करूँ ट्रांसफर रूमर्स की, लिवरपूल की और चेल्सी की, तो चेल्सी यहाँ पर लिंक हुई है आइवन टोनी से। अब मैं सही बताऊँ, मुझे तो ये आइवन टोनी वाली न्यूज़ स्मोक स्क्रीन लग रही है, because they really want to get Osimhen on board. और विक्टर ओसिमेन के केस में फैब्रिजियो की रिपोर्ट्स ये हैं कि चेल्सी अभी भी डायलॉग एक्सचेंज कर रही है आपके विक्टर ओसिमेन के एजेंट्स के साथ, एंड नेपोली के साथ वो कंटिन्यूस टच में है, क्योंकि लुकाकू ऑलरेडी उन्होंने अपना बेच दिया नेपोली को, तो टर्म्स उनके बीच में सही है एंड इसीलिए वो यहाँ पर ओसिमेन को परमानेंट बेसिस पर लाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर विक्टर ओसिमेन नहीं आते हैं तो मेरे ख्याल में आइवन टोनी की डील बहुत सही रहेगी आपकी चेल्सी के लिए, क्योंकि देखो ओसिमेन के पास यूरोपियन एक्सपीरियंस है, आपके ओसिमेन के पास यहाँ पर आ, बड़ी लीग में खेलने का एक्सपीरियंस है, बट ब्रेंटफोर्ड में यहाँ पर आउटशाइन किया है आपके आइवन टोनी ने आ, बाकी सारे स्ट्राइकर्स को। सत्रह गोल प्रीमियर लीग में स्कोर करना विद ब्रेंटफोर्ड हंसी मजाक का खेल नहीं है। तो अगर यहाँ पर आइवन टोनी को भी लेकर आती है चेल्सी, I don't think कि इतना बड़ा कुछ गलत सौदा होगा उनके लिए। They really need a striker जो कि उनको अवेलेबिलिटी दे सके, और आइवन टोनी बहुत कम इंजर्ड होते हैं, बहुत कम ऐसे मौके हुए हैं जहाँ पर आइवन टोनी ने गेम्स मिस की हो due to injury. He is a very good player, can be a leader in the team as well. Although सट्टेबाजी वाला खेल उनका अलग चलता है, बट क्योंकि उनको बैन किया गया था दस महीने के लिए, आठ महीने के लिए, उसके बाद उन्होंने ज़रूर लेसन लिया होगा वहाँ से। I don't think कि वो गलतियाँ रिपीट करेंगे, बट हाँ थोड़े से आउटस्पोकन ज़रूर हैं। बात अगर की जाए यहाँ पर आपके स्टर्लिंग और आपके सेंचो वाले स्वैप की, तो उस पर तो कल हमने लाइव स्ट्रीम की थी। देखो ये डील किसी भी तौर पे यूनाइटेड के लिए तो लॉजिक नहीं बना रही, क्योंकि चौबीस साल का लड़का आप यहाँ पे चेल्सी को दे रहे हो और तीस साल का आप यहाँ पर स्टर्लिंग ले रहे हो, जो कि अब इस टाइम पे वॉश्ड आउट लग रहा है बिल्कुल। तो ये तो हमें किसी भी तौर पे हेल्प नहीं करने वाला। सेंचो प्लस कैश हमें चाहिए आपके स्टर्लिंग के लिए, कितना कैश वो ऑफर करेंगे we don't know. आप अगर वेजेस देखोगे स्टर्लिंग के तो वो भी हमारे अभी वेज बिल को हेल्प नहीं करने वाले, क्योंकि स्टर्लिंग कितना ही कम कर लेगा। अभी more than three hundred K per week पर वो है, कितना भी कम करेगा तो दो सौ के पर वीक तो डिमांड करेगा ही करेगा। दो सौ के पर वीक के प्लेयर को आप बेंच पे क्यों रखोगे, आपके पास ऑलरेडी एंटनी उस, उस वेजेस पे। तो I don't see this as a fruitful deal for Manchester United. Sancho, देखो मुझे पता है कि आपने खूब कोशिश की यहाँ पर टर्म्स अपने इंप्रूव करने की, आपने यहाँ पर डिप्लोमेसी दिखाने की कोशिश की कि हमारे और सेंचो के बीच में सब कुछ सही है, बट नहीं है सही। और वो दिख रहा है, सेंचो के एंड से भी दिख रहा है, टीम मैनेजमेंट के एंड से भी दिख रहा है कि both these parties want to just part ways. तो लेकिन इतना भी डेस्परेशन अच्छा नहीं है कि आप यहाँ पर घाटे की सौदा कर लो, राइट। तो अब देखना होगा भाई यूनाइटेड यहाँ पर क्या डिसीजन लेगी। ऑल्दो यूवेंटस इंटरेस्टेड है हाईली आपके सेंचो के लिए, अभी भी यूवेंटस ज़्यादा आप बोलोगे यहाँ पे फ्रंट फुट पे मूव करती दिख रही है। एंड I hope Juventus यहाँ पर एक डील स्टक कर ले यूनाइटेड के साथ, क्योंकि देखो अगर स्टर्लिंग आता है उसकी तो चार धाम यात्रा पूरी हो जाएगी, United, Chelsea, Liverpool and Man City, but हमारे लग जाएंगे भाई, क्योंकि हमें ऐसा प्लेयर मिल रहा है जो कि इस टाइम पे कहीं स्टैंड नहीं करता मार्केट में, और टैलेंट वाइज भी अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो उससे बेटर प्लेयर्स हैं, intensity provide, goals contribution provide करने वाले। His decision making in the final third is awful. तो ऐसे प्लेयर को लाकर हम अपना स्क्वाड बढ़िया तो नहीं करने वाले, राइट। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ लिवरपूल की, तो देखो लिवरपूल ने मोहम्मद आशवेली की जो साइनिंग है वो तो उन्होंने कंफर्म कर ही दिया, दो हज़ार पच्चीस में वो ज्वाइन कर लेंगे। उन्होंने ऑलरेडी एक बहुत ही शानदार बैकअप तैयार कर लिया है एलिसन का। एलिसन अगर मूव करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने ऑलरेडी एक प्लेयर तैयार कर लिया है। उसके अलावा यहाँ पर फेडरिको किएजा जाते दिख रहे हैं आपके लिवरपूल में, पंद्रह मिलियन की साइनिंग होने वाली है। और लिवरपूल, जैसे कि मैंने कल की video में बोला था, लिवरपूल फैंस यहाँ पर थोड़े से डिवाइडेड हैं इस साइनिंग के ऊपर, but I think Federico Chiesa जो उनका पोटेंशियल है, अगर उस पोटेंशियल पे वो फुटबॉल खेल गए, Liverpool fans are going to love him because he is a fantastic player. United के पास अगर अबंडेंस में इतने विंगर्स नहीं होते तो I would have wanted United to go for Federico Chiesa. Given the injury record, yes it it is it can be a big gamble, लेकिन यहाँ पर पंद्रह मिलियन का गैम्बल खेलने में कोई यहाँ पर सरदर्दी नहीं है। लिवरपूल इसके अलावा क्या सेंटर बैक के बारे में सोचेगी या सी डी एम प्लेयर के बारे में सोचेगी वो तो हमें नहीं पता है, लेकिन हाँ एक चीज़ ज़रूर है कि लिवरपूल का जो हमने दो गेम में परफॉर्मेंस देखा है और अब उनको तीसरा गेम हमारे अगेंस्ट ही खेलना है ओल्ड ट्रैफर्ड, तीसरे गेम में हमें पता चली जाएगा, मतलब इन तीन गेम्स के हिसाब से कि आर्ने स्लॉट की टीम कितना प्रिपेयर करके आई है। देखो आर्ने स्लॉट को मैंने बोला था कि थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ेगा, बट पूरा प्री सीजन हो गया वो नहीं हारे, दो गेम हो गए प्रीमियर लीग के वो नहीं हारे। अगर वो इंटरनेशनल ब्रेक में three out of three victories लेकर जाएंगे, they are going to be in very good position for the top four यहाँ पर स्पॉट। एंड अगर इस पेस पे चलते रहे तो हो सकता है भाई शायद मुझे गलत प्रूव कर जाएं और वो टाइटल के लिए भी कम्पीट कर सकते हैं और वापस से हमें लिवरपूल, आर्सेनल और मैन सिटी टाइटल के लिए फाइट करती दिख सकती है। तो आपके क्या भाई ओपिनियंस हैं इतनी सारी न्यूज़ के ऊपर, वो ज़रूर बताइए मुझे कमेंट सेक्शन में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो please subscribe to one M U F C, let's hit eighty nine K very very soon. And इसी के साथ मैं आपसे लूँगा अलविदा, ध्यान रखिए अपना, बाय बाय, टेक केयर।